राम राम दोस्तो, दोस्तो मार्किट ने आज काफी बहतरीन मुमेंटम दिया है, वन डिरेक्शनल आपको एक तरीके से आप कह सकते हैं, मुमेंटम आपको देखने को मिला है, क्या क्या सेट अप बने हैं, लोजिक बहुत सारा सिंपल है, वही काफी लोगों के मन में यहाँ फिर से सवाल चल रहे होंगे, क्या मार्किट क्रेस हो चुका है, क्या अब mínगाटिब मुमेंटम आएगा, कितनी और गिरावट आएगी, बहुत सारे मन में सवाल चल रहे होंगे, क्या सब का पैसा डूबने वाला है, किस तरह की situation क्रेट होगी? आफी मैं आपको एक चीज समझाता हूँ, भई वन डे के टाइम फ्रेम पे हम काफी दिनों से क्या discussion कर रहे थे कि ये एक support zone है, ये एक support zone है, ये एक support zone है, तो अगर market इस वाले zone से नीचे आता है, क्योंकि यहाँ पे हमारा कौन सा level था, 0.5 और 0.6 के level थे इस एरिया में, कि अगर उनका breakdown देके market नीचे चलता है, और 48,000 का भी breakdown देके चलता है, तो अगले support की possibilities हमारी क्या हो सकती है, इस वाली trend line पे, ठीक है, तो पहले support की possibilities इस वाली trend line पे होगी, फिर यहाँ पे एक और सवाल उठता है, क्या अगर इस trend line का breakdown मिल गया, तो क्या हम negative momentum मानेंगे, market में crash मानेंगे, तब भी मैंने आपको एक चीज समझाई थी, one month के time frame पे, किसी ने मेरी last weekend वाली वीडियो देखी होगी, सायद मैंने आपको कप provide कराई थी, Sunday को provide कराई थी, अगर नहीं देखी, तो जाके देख लेना, मैंने आपको एक चीज और बताई थी, कि यहाँ पे भी एक trend line है, भई एक trend line आपको ये दिखाई दे रही होगी, जो अभी हमने one day के time frame पे draw करी थी, हम negative momentum के लिए तब तयार होंगे, जब market इस वाली trend line का breakdown देगा, क्योंकि इस वाले phase में market क्या बनाता हुआ चल रहा है, अगर आप धियान से notice करेंगे, market आपको इस तरीके से momentum दे रहा है, ये higher high आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, और ये higher low आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानि कि जब तक इस trend line पे support रहेगा, तब आप कह सकते हैं कि market में आप crash की situation बन रही है, ये काफी negative momentum आपको देखने को मिल सकता है, ये doubt clear हो गया होगा बहुत सारे लोगों का, अगर clear हो गया है तो comment में yes, जरूर लिख देना, याद करके लिख देना, आई है वापिस वहीं पे आते हैं, वन डे का time frame हम यहाँ पे select कर देता हो, तो यानि कि हमने क्या देखा, कि पहले support की possibilities यही रही अगर negative momentum continue रहा, इसका breakdown मिल गया, तो एक और हमने one day के time frame, one month के time frame पे देखा support zone, उस पे हम focus करेंगे, ठीक है, उस पे आपको focus करना है, आईए अब हम यहाँ पे वापिस आते हैं, और logic को थोड़ा सा समझने की कोशिस करते हैं, आज का logic काफी simple था, काफी बहतरीन था, यहाँ पे आप देखेंगे market ने क्या दिया, previous day low का breakdown दिया, retest किया, projection बनाया, एक range भी बनाया, यहाँ कि एक साथ आपके लिए, बहुत सारे market ने यहाँ पे pattern create करके दे दिया, आपको previous day low का breakdown भी दे दिया, आपको setup का breakdown भी दे दिया, आपको market ने breakdown देके, retest करके, एक price action का breakdown भी दे दिया, यहाँ कि तीन-तीन confirmation आपको market ने यहाँ पे दे दिया, एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हमारा intraday strategy वाला course है उसे आप लोग काफी पसंद कर रहे हैं तो उसके लिए आप सभी का दिल से thank you काफी positive response आ रहे हैं उसके काफी आप लोगों के positive comment आ रहे हैं तो उसके लिए दिल से thank you तो अभी हम 75% के offer को और भी ज़्यादा extend कर रहे हैं आपके इसी खुजी को देखते भी आईए वापिस यहीं पर आ जाईए यहाँ पर आप situation देखोंगे देखो main जो चीज होती है वो यहाँ पर होती है काफी लोग जिसे trap होना होता है वो यहीं पर हो जाता है जो setup का इंतिजार नहीं करते हैं जिने setup नहीं पता होते यह strategies नहीं पता होते वो इसी phase में trap हो जाते हैं लेकिन जो logic को ध्यान से समझते हैं वो यहाँ पर survive कर जाते हैं जैसे कि अभी मैं आपको explain करूँ यह आपके लिए क्या बन गया previous day low बन गया यह आपके लिए क्या है previous day closing है यह आपके लिए क्या है previous day high है इतनी चीज़े आपको पता है यहाँ पर आपको यह चीज़े दिखाई दे रही है अब यहाँ पर क्या रहेगा देखो इदर Nifty 50 का चार्ट लगा हुआ है अगर किसी को दिखाई ना दे रहा हूँ ये Nifty 50 है ये Nifty Financial Services है और ये है हमारा Bank Nifty ठीक है? लोजीक हम सभी का discussion करेंगे आप बेफिक करेंगे लेकिन चीजों को थोड़ा सा समझने की कोसिस किए अब जिसे trap होना होता है वो यहीं पर trap हो जाता है लेकिन market में आप देखेंगे यहाँ पर आपको rejection देखने को मिल रहा है previous day closing से इससे उपर closing नहीं देखने को मिल रही है आपको candle इस तरह की आपको देखने को मिल रही है अगर market में अब दूसरा यहाँ पर आपको trading day high भी market ने बना के दे दिया अगर market इस वाले zone का breakout देता तो positive side कुछ plan करते क्योंकि अगला important resistance previous day high हमारे लिए काफी अगला important resistance होने की possibility बन जाती लेकिन market ने वैसे नहीं किया तो इसका मतलब हमें एक बात तो समझ में आगे कि positive side हमें नहीं जाना चाहिए या positive side हमें नहीं सोचना चाहिए अब market ने यहाँ पर rejection लिया लेकिन हम यह देख रहे हैं कि नीचे एक और support है previous day low का market ने यहाँ पर पहले भी double bottom बनाया था आया था यह से rejection लिया था bounce करया था फिर बहतरीन bounce करया था यह चीज भी हमें साब साब दिखाई दे रहे हैं तो यह अगर market यहाँ से नीचे negative momentum दिखाता है तो इसका मतलब यह है कि हमें scalping opportunities तो मिल सकती है लेकिन aggressively हम तब plan करेंगे जब market previous day low का breakdown देता है क्योंकि पहले भी हम देख चुके है कि market यहाँ पर support लेके bounce कर चुका है तो इससे पहले scalping opportunities में part लिया जा सकता है लेकिन aggressively selling आप इसके बाद ही कुछ plan कर सकते थे समझ में आया आपको logic वो ही चीज आप nifty financial services में देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्या breakdown मिला previous day low का breakdown मिला momentum मिला साथी साथ यहाँ पर 0.5 का level था अगर आपके याद हो market ने उसका breakdown दिया तो आपके लिए अगले support की possibilities कहा थी 0.618 के level पर थी यहाँ पर nifty 50 में already 0.68 के level थे और bank nifty में भी already 0.68 के level थे और market ने इनका breakdown दिया retest के आपके लिए price action भी बनाया हला कि bank nifty काफी volatile रहा लेकिन आप देखेंगे nifty financial services और bank और nifty 50 में काफी बहतरी आपको one directional momentum यहाँ पर देखने को मिले है आला कि beach beach में market ने pattern भी बनाया पहला pattern यहाँ पर बनाया फिर इसका breakdown दिया फिर अगला pattern यहाँ पर बनाया फिर इसका breakdown दिया यहाँ यह इस तरह के momentum आपको यहाँ पर देखने को मिले है समझ में आ गया logic समझ में आ तो comment में क्या लिखना है yes और video को like कर देना हाई अब next discussion को plan करते हैं अब जैसे कि हम Fibonacci draw कर रहे थे यहाँ पर हम साप साप एक चीज notice कर रहे थे कि जब हम उपर से नीचे तक draw कर रहे थे हमने एक discussion किया था अगर आपकी याद हो क्या discussion किया था कि 0.68 का level ऐसा level है अगर इसका breakdown मिलता है तो higher possibility हो जाएगी कि trend थोड़ा सा change हो सकता है यानि कि अभी हमें यहाँ पे Fibonacci के according यह दिखाई दे रहा है कि एक negative trend की possibilities है कि अगर market 0.618 की level का breakdown दे चुका है क्योंकि अगर कल वापिस आके फिर से closing दे दी तो फिर से possibility बढ़ जाएगी कि market में एक positive side momentum आ सकता है अगर 0.618 की level से उपर close हो गया लेकिन अगर नीचे ही रहा तो इसका मतलब trend change होने की possibility हो गई ठीक है यह बहुत ही rare होता है कि 0.78 से market bounce कर जाए लेकिन जादतर इन दोनों चीजों पर focus किया जाता है 0.5 या 0.618 की level से वो चीज हमें दिखाई दे लिए अब यहां पर काफी चीजे और भी clear हो जाती है कि जैसे अब एक बार उपर से नीचे तक भी हम Fibonacci draw करके देख लेते हैं उपर से नीचे तक कब करना है या नीचे से उपर तक कब करना है अगर आप इसके बारे में नहीं जानते तो आपको already मैंने Fibonacci पर वीडियो प्रोवाइड की हुई है काफी कल कमेंट भी आये थे आपके वीडियो में कि Fibonacci पर डिटेल में वीडियो प्रोवाइड करो तो मैं already प्रोवाइड करा चुका हूँ आपको चैनल पर इससे related वीडियो मिल जाएगी वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं अब आप अगर notice करोंगे तो अगर market यहीं से support लेके bounce करने की कोसिस करता है या फिर हम क्या करेंगे एक चीज धियान रखना कि अगर market trend line का support लेने जाता है कौन सी trend line का जो भी हम ने one day के time frame पर देखी थी अगर इस वाली trend line का अगर आप देखेंगे यहां से भी bounce किया अगर इस वाली trend line का support लेने जाता है और bounce करता है तो इस वाली situation में तब फिवोनाची आपके काम आ सकता है क्योंकि आपको high का पता है और low का पता लग जाएगा तो आपको ये पतल हैगा कि ये retracement कहा तक आ सकता है क्योंकि आपके लिए ये वाले levels रहेंगे समझ पाए कि नहीं चीजे किलियर होगी नहीं confusion ठीक है तो अभी आप इस वाले trend line पर focus करेंगे अगर ये negative momentum continue रहा है अगर आपको previous day low का breakdown मिलता है तो आपके लिए अगले support की possibilities ये trend line है एक बात हो और धियान रखना trap मत हो जाएना ये trend line है market ने इससे नीची momentum दे दिया तो इससे breakdown consider मत कर लेना क्योंकि कभी market ऐसे वापिस आए और इस तरीके से closing दे दे तो इससे आप क्या consider करोंगे ऐसे support की consider करोंगे breakdown देना होगा अगर आप negative side trade plan करेंगे क्योंकि नीचे एक one month वाली trend line भी है जो हमने discuss की थी one month पे तो आप ध्यान ये रखेंगे simple सा जो मुझे personally rule अच्छा लगता है कि पिछला swing ये है इसका support zone का एक support zone market के लिए ये भी हो सकता है कभी पहला support यहाँ पे लिए अगर इसका breakdown देना होगा अगला support market ने इस वाले swing पे लिए जो ये support zone है जो trend line पे support कर रहा है अगर इसका breakdown देता है तो मैं negative side थोड़ा और confirm हो जाऊँगा फिर जो one month वाली trend line है मैं उसे approach करने की कोसिस करने की possibility बढ़ जाएगी समझ में आ गया आपको चीजे clear हो गई समझ देखो चीजों को समझो अगर मान के चलो market ने इसका भी breakdown नहीं दिया market वापिस आ गया और यहीं पे retest करने गया फिर breakdown दे दिया तो यह भी एक plus point रह सकता है यानि कि कुछ price action बनना चाहिए ऐसे ही नहीं कि trend line से नीचे आए और आप हवा हवा में negative side मतलब position लेके बैठ जाओ कि बही चलो हम भी position ले लेते हैं वो गलती नहीं करनी है समझ में आ रही है गी नहीं चीजे clear हो रही है गी नहीं देखो comment में yes लिख दिया अगर हो अगर चीजे समझ में आ रही है उसमें कोई भी confusion नहीं होना चाहिए आईए अब हम थोड़ असा एक एक चीज को थोड़ असा step by step समझने की कोशिस करते हैं अपने लिए कुछ important चीजे draw करने की कोशिस करते हैं जैसे हम यह देख रहे हैं कि जिस level पर market फिलाल खड़ा है इस level पर पहले भी struggle रहा है अगर आप यहाँ पर notice करेंगे resistance था, breakout मिला support था फिर से breakdown मिला, फिर से resistance था फिर से resistance था, breakout मिला, फिर से support था फिर से resistance था, यानि कि पहले भी market इस level की respect करता हूँ चल रहा है, अगर आप इसे notice करेंगे तो जो आपको दिखाई दे रहा हूँ यह चीजे हमें यह आप साप साप दिखाई दे रहे हैं यानि अगर इसका breakdown मिलता है तो यह आपके लिए एक important resistance के रूप में आपको दिखाई दे सकता है यह भी हम notice कर सकते हैं क्योंकि हम जानते है support zone है, breakdown मिलेगा तो उसकी resistance की तरे act करने की possibility बढ़ जाएगी यह चीज हमें दिखाई देगी अब projection के according हम देखें मैं simple सा आपको आज projection निकालना बताता हूँ बहुत ही simple सा discussion करूँगा मैं आपके साथ, यहाँ पे देखो यह आपके लिए क्या हो गया यह आपके लिए एक support zone निकल के आ गया है यहाँ पे, यह support zone में किस base पे निकाला, price action के according निकाला, क्या क्या चीज़े मैंने यहाँ पे देखी, मैंने आपके नोटिस किया कि market में यहाँ पे अच्छी buying भी आई है फिर support भी लिया है, फिर resistance भी लिया है अगर आप देखेंगे, support ले रहा है support ले रहा है, resistance ले रहा है तो यानि कि अगर market में एक negative momentum आता है तो एक यह support zone की possibilities हो सकते दूसरा यहाँ पे एक और notice है एक चीज़ हो रहे है, यहाँ पे आप देखेंगे 47,000 का एक important level भी है यहाँ जोन क्या है 46,966 कितना कम है लगबग 34 ठीक है, लेकिन support zone तो यह है round level भी है, यानि कि यहाँ के पास में एक round level भी है, और price action के according भी हमें यह zone important दिखाई दे रहे तो हमारे लिए अगले important support की possibilities क्या है, 47,000 क्या बात सिर्फ इतनी से simple है नहीं, इतनी से simple नहीं है, मैं time frame change कर देता हूँ 1 hour का time frame हमारे लिए यह trend line भी एक support zone है, इसका जब breakdown हाएगा, आपके लिए अगला important support तब 47,000 बनेगा, काफी लोग ये समझते हैं, मैंने आपको शुरुआत में क्या समझाया, कि ये आपको market trend line का breakdown देगा, फिर उपर चला जाएगा तो काफी लोग यहीं पर confused हो जाते हैं कि breakdown तो मिला था, ये उपर क्यों चला गया ये उपर इसलिए चला गया, ये आपको trap करने आए था, नीचे ये वाला support zone important था, जो अभी मैंने आपको draw करके दिखा है, कहाँ पर draw करके दिखा है, simple सा price action के according, ये बता है, ये बता है ये बता है, वो trend line यही पर थो है, ये रही ठीक है, तो काफी लोग यही पर confused हो जाते हैं, कि market ने यार trend line का तो breakdown दिया, फिर यहां से क्यों bounce कर गया तो क्यों वो possibilities होती है, चलो एक doubt or में clear कर देता हूँ अगर bounce नहीं किया, market ने इसका भी breakdown दे जा, तो इसका मतलब की नीचे description में आपका application का link में जाएगा, जाएए अपनी learning को strong कीजिए, setup समझी, intraday strategies, वहाँ पर सीखने की causes कीजिए, आईए अब यहाँ पर हम कुछ और चीजे भी समझने की causes करते हैं, देखो दोस्तों इसी में nifty 50 का भी discussion होगा, nifty financial services का भी video भी end नहीं हुए, देखते रहिए, और like जरूर कर जाएए, खर दीजे अगर content पसंद आ रहा है, अगर market flat open होगे, आपको positive momentum दिखाता है, तो हमार लिए अगला important resistance की possibilities इस वाले area में हो सकते हैं, 47,750 के according, इसका breakout मिलता है तो 48,000 काफी important level हो सकते हैं, negative side momentum दिखाता है तो वो discussion में आपके लिए करी चुका हूँ, ये वाला support zone काफी important है, और ये वाला support zone काफी important है, और एक support zone यहाँ पे भी है, जो हमने price action के according देखा था भी one hour के time frame पे लेकिन अगर आपको यहाँ पर gap up opening मिलती है, दोस्तो gap up opening का discussion करने से पहले मैं आपको बता दूँ ये आपके लिए किसी भी तरह का न तो कोई buy recommendation है, ना ही कोई selling recommendation है ये just educational purpose से बनाएगी analysis video है invest करने से पहले आपको अपनी research करनी है, अपनी investor की सला लेनी है क्योंकि profit भी आपको उने वाला है तो आपके लिए अगला important resistance कौन सा discuss किया था हमने, ये वाले zone में आपके लिए, अगर इसी के असपास market gap up open होता है और एक reversal दिखा देता है, तो आपके लिए previous day closing support रहेगा और previous day लो भी आपका पास में इसका breakdown मिल गया तो ये trend उपर sustain कर गया, तो आपको फिर से market में bounce देखने को मिल सकता है या फिर से आपको market में कुछ हाल देखने को मिल सकता है, वहीं पर gap down opening मिली, तो आप पूरा focus इस वाली trend line पे कर दिए, अब एक बात और धियान रखना, अगर gap down opening देखे, market ने आपको negative momentum दिखा दिया, तो छोटे छोटे momentum को पकड़ने की कोशिस करना, ना कि aggressively plan करना, क्योंकि आपके लिए यही पे एक और important support है, round level भी है, दूसरा हमने price action के according भी देखा था, support level है अगर इसका breakdown मिलिए तो आपके लिए अगले important support के लिए काफी बहतरीन एक area मिल जाएगा आपको trade करने के लिए, समझ में आगी, आईए अब हम कुछ नजर डालते हैं, nifty 50 पे nifty 50 में भी मैं आपको एक बार Fibonacci लगा के दिखाता हूँ हम काफी दिनों से इसका discussion कर रहे थे, कि market hold कहाँ पे हैं 0.68 के level पे था market ने इसका breakdown दे दिया, retest करने भी आए और आपको काफी बहतरीन market ने momentum यहाँ पे दे दिया क्योंकि फिर आपके लिए अगले support की possibilities कहाँ पे थी, 0.786 के level पे, लेकिन market ने आपको यह achieve करा के दे दिया चीज़े clear होगी यहाँ तक, कोई भी confusion है अगर आपको nifty 50 में flat open होके positive momentum देखने को मिलता है, तो इस वाले situation पे आपके लिए अगला important resistance यह रहेगा, 22,000 का आप breakout होने देंगे, इससे नीचे price sustain कर रहा है, लेकिन अगर इससे उपर breakout देके, price उपर sustain करने लगा, तो यह की important support के रूप में काम कर सकता है, आपके लिए अगला important resistance इस वाले swing area में रहेगा, इसका breakout मिल गया, तो इस वाले swing area में आपके लिए important resistance की possibilities हो सकते हैं, लेकिन condition क्या रहेगी 22,000 के उपर price sustain होना चाहिए, वहीं पे अगर nifty 50 में आपको flat open होगे, आपको negative momentum देखने को मिलता है, तो इस वाले situation में आप previous day low को निकलने देंगे, इसका breakdown मिलता है, जो 19 का day low है, यह आपके लिए काफी important support की possibilities हो सकती है, वहीं पे अगर आपको gap up opening देखने को मिल जाती है, तो gap up opening के case में आप पूरा focus रखेंगे 22,000 पे, अगर इससी के आसपास gap up open होके breakout देदे, ज्यादा बहतर यह रहेगा, इसके नीचे time spent करके breakout दे, तो और ज्यादा confidence आएगा positive side जाने में, लेकिन अगर gap up open होके reversal भी दिखाने लगया, इस zone से rejection देने लगया, तो previous day low से नीचे आने देना, क्योंकि फिर आपके पास काफी बड़ा gap मिल जाएगा, कि market में एक momentum आपको देखने को मिल जाए, लेकिन वहीं पर अगर gap down opening मिल गी, तब भी आपके लिए काफी बहतरी इन momentum है, अगर previous day low का breakdown दे दिया, तो यहाँ तक आपके लिए support की possibilities हो सकती है, आई एक नजर nifty financial services पर भी डाल लेते हैं, चलो nifty 50 पर एक चीज और देख लेते हैं, यह अपने support area पर खड़ा है, देखो bank nifty अभी support line पर नहीं आया है, लेकि nifty 50 आपको यहाँ पर support line पर साप साप आते हुए, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, अगर यहाँ से bounce किया, तो आपके लिए positive side opportunities हो सकते हैं, लेकिन 22,000 से उपर price sustain होने देना, nifty financial services पर देख लेते हैं, यह हमने कल की ड्रो किये हुए हैं, यह आपके लिए कौन सा था? 0.5 वाला, फिर market ने आपके लिए यह important resistance बनाया, कौन सा था? 0.618 वाला, क्या आपके लिए पहला important resistance 21,244 पर हो सकता है, इसके breakout मिल गया है, तो अगला important resistance 21,418 पर हो सकता है, लेकिन अगर negative momentum दिखा है, तो नीचे की तरफ support 21,000 पर रहेगा, एक round level भी है, और आपके लिए एक important support area भी है, अगर gap down opening मिली, इसी zone के आज पास मिलके gap down opening मिलके तो market round level का gap down देदेगा, तो आपके लिए काफी बड़ा एक momentum देखने को मिल सकता है, negative zone में आपके लिए काफी एक तो आपके लिए ये वाला support zone रहेगा, इसका breakdown मिलता है, तो इन 19 का daily आपके लिए काफी important support हो सकता है, दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना, comment में जरूर लिख देना, ये सगर समझ में आ रहा है, फिर मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में किसी अच्छे content के लिए तब तक के लिए राम राम, thank you